Jammu Kashmir से अनुच्छेद 370 हटने के बाद केंद्र सरकार लगातार प्रदेश के विकास के लिए परियोजनाएं लॉन्च कर रही है। केंद्र सरकार के अधिकारियों के मुताबिक राज्य में स्पोर्ट्स हब के रूप में विकसित होने की सभी संभावनाएं मौजूद हैं, इसलिए यहां पर धीरे धीरे खेल सुविधाओं का विकास किया जा रहा है। भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय सीमा से पाँच किलोमीटर दूर हीरानगर सेक्टर में पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री दिवंगत अरुण जेटली की याद में Sports Complex की नींव का पत्थर दिल्ली से ऑनलाइन रखा गया। करीब 270 कनाल भूमि में बनने वाले इस कॉम्प्लेक्स के निर्माण का पूरा खर्च केंद्र सरकार उठाएगी। कॉम्प्लेक्स को तीन साल में पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू, स्थानीय संसद और प्रधानमंत्री कार्यालय में केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह और उपराज्यपाल मनोज सिन्हा की उपस्थिति में दिल्ली से ऑनलाइन कार्यक्रम में नींव का पत्थर रखा गया। Sports Complex में फुटबॉल, वॉलीबॉल, हॉकी सहित काफी संख्या में खेल प्रतिस्पर्धाएं होंगी। जम्मू के मंडलायुक्त संजीव वर्मा ने कहा कि यहाँ के युवाओं को खेल प्रतिभा निखारने का भरपूर मौका मिलेगा, क्योंकि केंद्र ने बड़े ही ढांचागत खेल सुविधाएं उपलब्ध कराई हैं। उन्होंने युवाओं से खेल प्रतिभा निखारने के लिए स्टेडियम का लाभ उठाने का आह्वान भी किया है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने कहा है कि उत्तरी क्षेत्र में यह अपने तरह का पहला Sports Complex होगा और देश के सर्वश्रेष्ठ खेल संकुलों में से एक होगा। इस कॉम्प्लेक्स में सभी खेलों के लिए आधुनिक सुविधाएं उपलब्ध होंगी। यहां से प्रदेश के मेधावी खिलाड़ी आगे बढ़ेंगे। जम्मू कश्मीर सरकार के आधिकारिक प्रवक्ता के मुताबिक इस परियोजना में करीब अंठावन दशमलव दो तीन करोड़ रुपए की लागत लगी। ये कॉम्प्लेक्स 270 कनाल जमीन पर तैयार किया गया है और इस खेल संकुल का निर्माण प्रधानमंत्री विकास पैकेज के तहत किया जा रहा है।